हेलो एवरीवन, आपका स्वागत है यूट्यूब चैनल पे। आज मैं लाऊं नया video. जैसे कि आप देख सकते हैं मेरे पास कार्डियक अल्फा लाइट सीरीज है twenty niner dual disc brake with twenty seven gear setup के साथ। बट आज इस video में आपको बताने वाला हूँ किस तरह से अपने सस्पेंशन को आप upgrade कर सकते हैं, अपने फोर्क को upgrade कर सकते हैं अपने साइकिल से।
जैसा कि आप जैसे कि आप
आपको मैं दिखा रहा हूँ ये पूरा लॉकआउट वाला और प्रीलोड के साथ में friends इसमें। बट इसमें यही प्रॉब्लम है कि ये स्टील का है और ये बहुत ज़्यादा हैवी है, इसमें कुछ भी एलॉय नहीं है। बट आप देख सकते हैं ये जो ये वाला जो मैं सस्पेंशन लगाने वाला हूँ ये पूरा एलॉय का है, इसका लोअर लेग पूरा एलॉय का है, इसका करनरेस पूरा एलॉय का है और ये बहुत ज़्यादा ही अच्छा और ये बहुत ही ज़्यादा यूनिक सस्पेंशन है friends और बहुत ज़्यादा ही महंगा सस्पेंशन है। इसके लिए इसको मैं upgrade करने जा रहा हूँ इससे। और friends इसको किस तरह से लगाने का है इस साइकिल में आपको पूरा बताऊंगा और क्या क्या ज़रूरत पड़ेगा आपको भी आपको मैं बताऊंगा। तो friends video में बने रहेगा friends, तो video को शुरू करते हैं। तो अभी आप देख सकते हैं ये वाला फोर्क को मुझे अलग करना पड़ेगा ये साइकिल से, तब जाके मेरा वो वाला फोर्क लगेगा। तो सिंपल मैं क्या करूँगा, सबसे पहले अपना टायर निकालूंगा, फिर ताकि जब मैं टायर निकाल दूँगा तो मेरा साइकिल थोड़ा नीचे आ जाएगा, तो आराम से वो काम करने में आसानी होएगा। तो आपको मैं स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा किस तरह से क्या क्या करना होगा। और ये जो हेडसेट है ना, यही हेडसेट मेरा वो फोर्क में भी बैठ जाएगा, तो मुझे नया हेडसेट की ज़रूरत नहीं है। और आपको मैं स्टेप बाय स्टेप बताऊँगा, तो आप देखिएगा। सबसे पहले मैं अपने व्हील को निकाल लेता हूँ ये साइकिल से, और फिर फोर्क को पकड़ के टायर को इस तरह से नीचे पुश करेंगे और ये आराम से इस तरह से निकल आता है। तभी आप देख सकते हैं जो आपका नेक्स्ट स्टेप ये रहेगा कि अपना जो हैंडल बार है ना, उसको आपको अलग करना पड़ेगा स्टेम से। सिंपल मेरा फाइव एम का एल एन की है इसमें, तो सिंपल इसको मैं इस तरह से लूज कर लूँगा। आप देख सकते हो आराम से अपना आप स्टेम को निकाल सकते हैं। सबसे पहले ये जो आपका टॉप कैप है इसको आपको लूज करना होगा। इसको पूरा इस तरह से निकाल लीजिएगा। देख सकते हैं ये अलग हो गया। यहाँ से आपका जो स्टेम का बोल्ट है इसको, जहाँ से आपका हैंडल टाइट रहता है, इसको भी लूज करना होगा। देख सकते हैं स्टेम मेरा लूज हो गया। अब सिंपल आपको इसको इस तरह से निकालना है और आपका स्टेम निकल आएगा। और अभी आप देख सकते हैं जो क्लिप है मेरा वायर का, इसको सिंपल इस तरह से निकाल देंगे। और ये जो आपका यहाँ पे डिश मशीन यहाँ से माउंट है फाइव एम के लेन की से, इसको भी आपको इस तरह इसको पूरा लूज कर लेना होगा, मतलब इसको अलग कर लेना होगा आपके फोर्क से, ताकि क्या आप अपना दूसरे वाले फोर्क में लगा सकेंगे। देख सकते हैं मेरा कैलिपर भी अलग हो चुका है फोर्क से, तो सिंपल मैं दूसरे फोर्क में लगा सकता हूँ। बट इसमें आपको मैं एक ही चीज़ बताऊंगा, जो ये मेरा यहाँ क्लिप है ना, ये मतलब बाहर से मेरा वायर था, सो सी क्लिप लगा था तो मेरा वायर आराम से इसमें से निकल गया। अगर आपसे इनर थ्रू है तो उसको आपको यहाँ से इसको यहाँ से लूज़ करना पड़ेगा आपके पिंच बोल्ट से, फिर आपको पूरा वायर को खींचना पड़ेगा, तब जाके आपका वायर फोर्क से अलग होएगा। तो आप ये बात ध्यान दीजिएगा। इसको अब मैं साइड में रख देता हूँ। आपको इसको सिंपल इस तरह से खींचना होगा और आपका निकल आएगा।
और अभी आप देख सकते हैं सील कैप है, सील कैप को इस तरह से आपको थोड़ा लूज़ करना होगा पतले स्क्रू ड्राइवर से, और ये आपका ये निकल आएगा। और फिर ये आपका ये वाटी, ये रबड़ सब आपको निकालना होगा। और फिर अभी आपको इस तरह से इसको फ्रेम को उठाना होगा, इस तरह से देख सकते हैं किस तरह से आपको मैं बता रहा हूँ। सिंपल आराम से उठाइएगा। तो अभी आप देख सकते हैं मेरा फोर्क आराम से अलग हो चुका है पूरा, देख सकते हैं ये फोर्क अलग हो गया है। इसको इसके अंदर जो ये बैरिंग है और ये सील कैप है रबड़ का, उसको भी निकाल लेना होगा आपको। तभी आप देख सकते हैं जो मेरा दूसरा फोर्क है सिंपल मैं इसके अंदर ये वाटी बैठा देता हूँ, देख सकते हैं। सिंपल आपको इसको इसके अंदर डालना होगा, थोड़ा सा हैमर करना होगा और ये बैठ जाता है। थोड़ा सा स्क्रू ड्राइवर जो ये एज है, एज पे आपको रख के थोड़ा ठोक देना होगा स्क्रू ड्राइवर से, चारों तरफ से ठोक देना होगा थोड़ा थोड़ा। देख सकते हैं ये आराम से बैठ गई ये वाटी, बस आपको चारों तरफ से इसको ठोकते हुए चले जाने का और ये आराम से बैठ जाता है आपका। और अभी आप देख सकते हैं जो कप है, कप को भी अच्छे से क्लीन कर लेना होगा नया फोर्क या फिर दूसरा फोर्क लगाने से पहले आपको, ताकि क्या आपका सर्विस भी हो जाए, जो भी आपका गंदगी रहेगा पहले से तो साफ़ हो जाएगा। इसको अच्छे से साफ़ कर लेना होगा। इसका हेडसेट जो भी आपका वाटसल वाटी सब रहेगा सब आपको अच्छे से क्लीन कर लेना होगा दूसरे फोर्क में डालने से पहले। तो भी आप देख सकते हैं सिंपल मैं पहले ग्रीस लगा दूंगा दूसरे फोर्क में, इसको मैं इंस्टॉल करने जा रहा हूँ। सबसे पहले अच्छे से ग्रीस लगा देंगे पाइप में भी, वाटी में अच्छे से, ताकि बिल्कुल भी रस्ट ना लगे कभी। और अभी आप देख सकते हैं ये वाला जो मेरा सील कैप है इसको मैं इस तरह इसमें डाल दूंगा इस तरह से, देख सकते हैं एक सील कैप ये नीचे जाएगा और आपका बैरिंग जाएगा। बैरिंग फ्रेंड्स कभी भी ऐसा मत डालिएगा नीचे की तरफ वाला, इसको इस तरह से डालिएगा, देख सकते हैं। और बैरिंग में भी ग्रीस करेंगे अच्छे से। तो अभी आप देख सकते हैं मैंने अपने फ्रेम को ना थोड़ा सुला दिया है और ये जो वायर्स और हैंडल मैंने उसको ऊपर तरफ की पकड़ खींच के रखा है, नीचे बिल्कुल भी वायर नहीं है। अभी मैं सिंपल मैं अपना फोर्क को इसमें इस तरह से डालूंगा, देख सकते हैं, देख सकते हैं। सिंपल आपको इस तरह से टेक्निक का इस्तेमाल करना होगा। और फिर जब आपका फोर्क चला जाए तो आपको फ्रेम को पकड़ के फ्रेम को उठा देना होगा इस तरह से कुछ, देख सकते हैं। सबसे पहले कप में ग्रीस कर देंगे और थोड़ा, देख सकते हैं। अभी ये वाला बैरिंग को मुझे इस तरह डाल लेना है कि इस तरह से नीचे की तरफ बॉल लगना चाहिए ये कप के अंदर, अच्छे से ग्रीस कर दीजिएगा। देख सकते हैं मैंने बैरिंग डाल दिया। अब सिंपल में अपना एक वाटसल यहाँ पे भी लगता है रबड़ का, उसको मैं लगा देता हूँ सिंपल, देख सकते हैं लग गया। अभी आप देख सकते हैं ये वाला वाटी में बैठा रहा हूँ जो कि अलग वाटी है। अगर आपका जो सेम रहेगा ना वाटी वो आप बैठा देंगे तो भी आपका बैठ जाएगा फ्रेंड्स। और आप देख सकते हैं प्लास्टिक का सील कैप है ये भी, ये सब इसको आपको डालना होगा एक साथ में ही, आपका परफेक्ट तरीके से बैठना चाहिए। तो भी आप देख सकते हैं मैंने वाटी और फिर सील कैप सब लगा दिए तीन चीज़। अगर ये आपके पास क्राउन रेस है तो आप लगा सकते हैं, अगर आपके पास नहीं है तो भी नहीं चलेगा। अगर आप सीधा स्पेसर भी डालेंगे तो भी आपका चल जाएगा। तो मैं ये चीज़ नहीं लगाऊंगा, मेरे को अच्छा नहीं लगता है। और अभी आप देख सकते हैं मैं दूसरा स्पेसर लगा रहा हूँ, देख सकते हैं ये सिल्वर कलर का स्पेसर है, अच्छा वाला है, इसके लिए मैं इसको लगा रहा हूँ। सिंपल मैं क्या करूँगा, पहले दो स्पेसर डालूँगा और फिर एक ही आधा वाला स्पेसर डाल दूँगा। और अभी मैं अपना स्टेम को डाल दूँगा। स्टेम भी फ्रेंड्स मैं दूसरा वाला डाल रहा हूँ, देख सकते हैं ये अलग स्टेम है कुछ, ये वाला अच्छा स्टेम है बल्कि, और इसको इसमें डाल दूँगा। देख सकते हैं अपना टॉप कैप भी मैं दूसरा डाल रहा हूँ फ्रेंड्स, अच्छा वाला कलर में। और अभी मैं स्टेम लगा दिया, स्पेशल लगा दिया। अब सिंपल मैं अपने पहले टॉप कैप को टाइट कर दूंगा ताकि ये चीज़ पूरा टाइट हो जाए और फिक्स हो जाए। सीधा करके ये जो यहाँ पे आपका कभी कभी मार्किंग्स भी दिए रहता है तो उसको वही मार्किंग्स में आपको अच्छे से रख के टाइट कर देना होगा चारों बोल्ट को। और कभी भी एक बोल्ट एक जैसा मत टाइट कीजिएगा, थोड़ा थोड़ा करके चारों बोल्ट टाइट कीजिएगा। ये जो गैपिंग है, गैपिंग आपका एक जैसा आना चाहिए चारों तरफ से। तो अभी आप देख सकते हैं कि मेरा फोर्क लग गया। मैं फटाफट पहले अपने व्हील को लगा देता हूँ, फिर अपना ब्रेक सेटिंग करूँगा। तो सिंपल मैं अपने व्हील को इस तरह से लगा देंगे और फिर ये इसको इस क्लिप में लगा के एल एन की को टाइट कर देना होगा और आपका वायर हमेशा अच्छे से इसमें होल्ड रहेगा। और अभी आप देख सकते हैं जो मेरा फ्रंट फोर्क है इसमें पहले से ही माउंट दिया जाता है इस तरह से, देख सकते हैं ये बहुत ज़्यादा यूनिक दिखता है और बहुत ज़्यादा ही अच्छा आता है। तो आप देख सकते हैं इसमें माउंट दिया है तो मेरे को ये जो एक ये माउंट है ना, ये मुझे निकालना पड़ेगा मेरे मशीन से, तब जाके डायरेक्ट लगेगा। सिंपल मैं क्या करूँगा, यहाँ से इसको दोनों बोल्ट को लूज़ कर दूँगा। देख सकते हैं ये मेरा माउंट निकल गया है। तो वायर वायर को ऊपर करूँगा इस तरह से और इसको सीधा यहाँ पे टाइट कर दूँगा इसके माउंट में इस तरह से। देख सकते हैं दिखने में कितना अच्छा लग रहा है और कितना यूनिक लग रहा है। अब इसको थोड़ा सा अलाइनमेंट कर देता हूँ ताकि मेरा परफेक्ट तरीके से ब्रेक लगे। तो अभी आप देख सकते हैं सारा काम हो गया मेरा, बस लास्ट फाइनल काम बचा है जो कि इसको एडजस्ट करना और मेरे स्टेम को सीधे सीधे से रख के टाइट करना, मतलब एकदम स्ट्रेट हैंडल पे आपको टाइट करना पड़ेगा। सबसे पहले आपको स्ट्रेट कर लेना होगा इस तरह से हाथ से, और फिर उसके बाद आपको ना पहले इसको टाइट करना होगा टॉप कैप को थोड़ा सा और। देख सकते हैं इस तरह से टाइट किया। अब आपका जब ब्रेक लगने लगेगा तो आपको थोड़ा सा ऐसा प्ले करके चेक करना होगा दबा के। देख सकते हैं मैंने किस तरह से हिला रहा हूँ, बिल्कुल भी मेरा यहाँ पे प्ले नहीं बता रहा। अगर आपको ज़रा सा भी प्ले बताएगा तो इसको आपको और टाइट करना पड़ेगा अच्छे से। और जब आप एकदम अकॉर्डिंग अच्छे तरीके से ये हेडसेट को लगाएंगे ना तो आपका प्ले नहीं बताएगा, स्पेसर भी अच्छे से आपको रखना पड़ेगा।
और आप देख सकते हैं मैंने थोड़ा दो स्पेसर नीचे रखा है, एक स्पेसर मैंने ऊपर रखा है ब्लैक कलर का, ताकि मेरा थोड़ा स्टेम नीचे जा सके और ऊपर टॉप कैप लगाए। इस तरह से थोड़ा सा यूनिक दिखता है। इसके लिए मैंने इसको ऐसे इस तरह इस तरह से लगाया है, तो आप भी आप लगा सकते हैं। तभी आप देख सकते हैं बिल्कुल भी प्ले नहीं बता रहा है। तो मैं सिंपल इसको टाइट टाइट कर दिया। अब मैं सिर्फ अपने स्टेम को टाइट कर देता हूँ तो मेरा फिक्स हो जाएगा हैंडल। कभी भी थोड़ा थोड़ा करके दोनों साइड से टाइट करते जाइएगा, तब जाके आपका हैंडल टाइट हो जाएगा परफेक्ट तरीके से। वापस आपको चेक करना होगा प्ले का, देख सकते हैं बिल्कुल प्ले नहीं और हैंडल मेरा बिल्कुल भी टाइट नहीं, देख सकते अपने आप ही आराम से ये टर्न ले रहा है। इस तरह से आपका हैंडल रहना चाहिए।
तो आता है।
रबड़ का कैप वो भी आप लगा सकते हैं ताकि आपका पानी वानी ना जाए अंदर। देख सकते हैं परफेक्ट तरीके से कंप्लीट हो गया है। सो फ्रेंड, जैसा कि आप देख सकते हैं परफेक्ट तरीके से मेरा सस्पेंशन इंस्टॉल हो चुका है। देख सकते हैं एकदम परफेक्ट तरीके से लग रहा है और वर्किंग एकदम परफेक्ट तरीके से कर रहा है। फ्रेंड्स, अगर आपको कुछ भी प्रॉब्लम अगर आपको कुछ भी प्रॉब्लम रहेगा तो आप मुझे कमेंट कीजिएगा। फ्रेंड्स, अगर आपको इंस्टॉल करने नहीं आएगा, replace करने नहीं आएगा तो आप मुझे कमेंट कीजिएगा। फ्रेंड्स, और video अगर अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, video को लाइक कर दीजिएगा। चलो तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट video में।